मेरा नाम अथर्व सिंग है, मैं कक्षत तीन आमें पढ़ता हूँ, मेरी कहानी का नाम है कववा और लोमडी एक जंगल में एक पेड़ पर एक कववा रहता था, उसे पेड़ के पास ही एक रोटी मिली उसने रोटी को अपने मुँ में पकड़ कर वह चला गया, वह पेड़ पर उड़ गया वह पेड़ लोमडी ने देखा कि कववे ने तो रोटी ले ली, वह सोचने लगा रोटी लेने के लिए मुझे कुछ उपाय सूचना होगा, मगर कववा भी बहुत चालाग था तो लोमडी ने बोला, कववे भाई, तुम कितना अच्छा गाते हो, मुझे भी एक गाना सुनाओ ना कववे लोमडी की चालागी समझ गया, उसने रोटी को अपने पंजे में पकड़ा, और वह गाना सुनाने लगा लोमडी का मुझ जरा सा रह गया, तो वह मुझ बना कर चली गई, कववे ने मजे से रोटी खाई, और वह आनंद लेने लगा, थैंकी